राष्ट्रीय जनता दल का मतलब ही है जंगल राज को स्थापित करना। तो जनता का मन नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने का है। लेकिन कोई किसी पर दबाव दे करके मतदान नहीं कराया जा सकता। और राष्ट्रीय जनता दल का जो प्रकृति है वो चाहती है कि पूरे बिहार में और बिहार की जनता सब देख रही है। बिहार की जनता ने तय कर लिया है कि इस बार बिहार में 40 के 40 सीट एनडीए को मिलना है। जब आप कोई क्रिमिनल को उम्मीदवार बनाएंगे, अपराधी को उम्मीदवार आप बनाएंगे, तो स्वाभाविक है उससे आप क्या आशा कर सकते हैं।
बाहुबली ashokmahto की पत्नी अनीता देवी के खिलाफ देखिए मुंगेर में एक मामला दर्ज करवाया गया है। वो मामला जो है अपहरण का है। ऐसे में कई सारे आरोप भी लगाए गए हैं अनीता देवी पर। बताया चले आपको कि जिस तरीके से बिहार में 2024 लोकसभा का चुनाव होना है, ऐसे में तमाम अनेक जगहों पर जो है कहीं ना कहीं चुनाव पहले से हो रखा है। ऐसे में चौथे चरण का मतदान जिस तरीके से मुंगेर में हुआ, इसको देखते हुए एक महिला ने कहीं ना कहीं आरोप लगाया और यह साफ कहा है कि अपहरण करने की कोशिश जो है वो कहीं ना कहीं अनीता देवी के द्वारा करवाई गई और ऐसे में उनके अंगरक्षकों के द्वारा जो है उनकी जो महिला का आरोप है उनके भतीजी के साथ बदसलूकी की गई। ऐसे में हमारे साथ बात करने के लिए बिहार सरकार के पूर्व मंत्री alok ranjan जुड़ेंगे, बात करेंगे। alokranjan जी, कैसे देख रहे हैं अनीता देवी के खिलाफ मामला मुंगेर के एक थाने में दर्ज करवाया गया है, जहां यह कहा गया है कि बदसलूकी के साथ अपहरण करवाने की एक महिला के द्वारा आरोप लगाया गया है, कोशिश की गई थी।
देखिए, ये सब तो होना ही था। हम लोग शुरू से कहते हैं कि राष्ट्रीय जनता दल का मतलब ही है जंगल राज को स्थापित करना, जो उन्होंने 2005 से पहले बिहार में किया। वो जिस प्रकार के उम्मीदवार जहां देंगे उसी प्रकार का वहां का उसका व्यवहार होगा। तो जब आप कोई क्रिमिनल को उम्मीदवार बनाएंगे, अपराधी को उम्मीदवार आप बनाएंगे, तो स्वाभाविक है उससे आप क्या आशा कर सकते हैं। तो ये आशंका शुरू से थी कि मुंगेर में जिस प्रकार के बड़े अपराधी को उम्मीदवार बनाया गया, तो ये तो होना ही था। इसीलिए सही बात है, उस महिला ने गुहार लगाया है। हम तो सरकार से कहेंगे कि, कि इस पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। इस प्रकार से मतदान जिसको जनता को देना है स्वयं इच्छा का चीज़ है, लेकिन कोई किसी पर दबाव दे करके मतदान नहीं कराया जा सकता। और राष्ट्रीय जनता दल का जो प्रकृति है वो चाहती है कि पूरे बिहार में इसी प्रकार के अपराधियों को टिकट दे करके और दबाव में जनता से हम मतदान कराएं, ये संभव नहीं है। और बिहार की जनता सब देख रही है। बिहार की जनता ने तय कर लिया है कि इस बार बिहार में 40 के 40 सीट एनडीए को मिलना है और चालीसों सीट पर एनडीए के उम्मीदवार भारी बहुमत से जीतेंगे।
जी। alokranjan जी, देखा जाए तो अनीता देवी के द्वारा उल्टा आरोप आप लोगों की सरकार पर मढ़ा गया था। कहा यह गया था कि लोगों को नज़रबंद किया जा रहा था, वोट को लेकर जो है सवाल उठाए जा रहे थे, कहा यह जा रहा था कि वोट नहीं दे, देने दिया जा रहा है आप लोगों के द्वारा। कितनी सच्चाई है इसमें?
नहीं नहीं, इसमें क्या सच्चाई? जब आप तो सच्चाई आ गया कि कोई महिला जब अपने बच्ची के बारे में इस प्रकार का आरोप लगाती है तो ये तो उनका आरोप निराधार, बिल्कुल निराधार था।
जी। जी।
ये लोग सब समझ रहे हैं कि जनता हमको नहीं चाह रही है, जनता हमको चुनाव में वोट देना नहीं चाहती है। जनता का मन नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने का है, तो स्वाभाविक है ये लोग घबरा गए और घबरा करके इस प्रकार का बयानबाजी करते हैं कि वोट नहीं देने दिया जा रहा है, बंद किया जा रहा है, इस प्रकार का आरोप। और स्वयं जो है सो अपहरण का काम करते हैं, अपहरण करने का काम उनके द्वारा किया जाता है। तो निश्चित रूप से जनता सब देख रही है। बिहार की जनता बहुत समझदार है। बिहार की जनता को माननीय नरेंद्र मोदी जी से बहुत ही लगाव है और नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने के लिए तैयार है। इसलिए ये सब कोई चिंता करने की विषय नहीं है। आप देखिएगा, रिजल्ट आने दीजिए 4 जून को, बिहार के 40 में चालीसों सीट एनडीए गठबंधन को मिलना मिलना है।
जी। जी।
और ये जो राष्ट्रीय जनता दल और इंडी अलायंस के लोग चाहते हैं, जो भ्रष्टाचारी लोग हैं, ये जो चाहते हैं कि इस राज्य में फिर से जंगल राज स्थापित कर लेंगे, ये उनका कभी भी यह सपना उनका पूरा नहीं हो सकेगा।
जी। alokranjan जी, एक सवाल और है आपसे। anantsingh को लेकर कई सारे सवाल उठाए जा रहे थे, खासकर अनीता देवी के द्वारा, तमाम अनेक दलों के नेताओं के द्वारा जो विपक्ष में बैठी है, मुकेश सहनी ने भी सवाल उठाया था। कहा यह जा रहा था कि लोकतंत्र को देखते हुए खतरा है, ऐसे में लोकतांत्रिक जो व्यवस्था है उसकी हत्या की जा रही है एनडीए के द्वारा। तेजस्वी यादव ने कहा था कि हमारे साथ जो लोग रहते हैं अपराधी होते हैं और जब एनडीए के साथ चले जाते हैं तो संत होते हैं। ऐसे में anantsingh को लेकर कई सारे सवाल उठाए जा रहे थे, लेकिन तस्वीरें सामने निकल के कुछ और आ रही है, क्या कहेंगे इसमें?
नहीं नहीं नहीं, देखिए आप तो सब चीज़ देख ही रहे हैं।
जी।
ये लोग, हमने शुरू में कहा कि ये लोग इसी प्रकार का, चूँकि ये लोग हताश हैं, निराश हैं, ये लोग जान रहे हैं कि बिहार की जनता हमको अच्छी तरह से जानती है, इसीलिए ये लोग इस प्रकार का आरोप लगाते हैं।
जो सबको पर आरोप ये लोग लगाने का कोशिश करते हैं, लेकिन जनता इनके आरोप को समझने के लिए तैयार नहीं है। वो समझती है कि ये जो जंगल राज स्थापित करने वाले इंडिया अलायंस के लोग हैं, राष्ट्रीय जनता दल के लोग हैं, ये इनको जनता कभी पसंद नहीं करती है। और जनता कभी इस राज्य में अब जो 2005 से पहले का बिहार रहा है वो, वो बिहार देखना कभी नहीं चाहती है। इसीलिए इन लोग को कुछ भी बोलने से, कुछ भी प्रयास करने से, कितनों दिग्भ्रमित करने से, कितनों जनता को लोभ देने से, इससे इसका इस पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। चुनाव स्पष्ट है, चार चरण का हुआ है बिहार में, जो हम लोगों ने देखा है। लोग एकदम दिमाग में सेट किए हुए हैं कि हमको नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है। और हमको लग रहा है बाकी जो चरण चुनाव बचा है उसमें भी जनता का यही मत है। और आने वाले समय में जनता बिहार में 40 में 40 और देश में 400 पार करेगी।
देखिए, जनता जो है इस बार जिस तरीके से चुनाव का परिणाम आएगा इसको देखते हुए बिहार में 40 के 40 सीट एनडीए को, साथ ही देश में 400 पार करने का काम करेगी। यह दावा alokranjan का, बिहार सरकार के पूर्व मंत्री alokranjan अनीता देवी पर साथ ही ashokmahto पर जमकर निशाना साधे थे। यह साफ कहते हुए नजर आ रहे थे कि अपराधियों भ्रष्टाचारियों को टिकट दिया जा रहा है और ऐसे में कहीं ना कहीं अपराधियों भ्रष्टाचारियों को टिकट देकर लोगों को परेशान किया जा रहा है। लेकिन जनता जाग चुकी है, जागरूक हो चुकी है और जनता कहीं ना कहीं फिर से तीसरी मर्तबा एक बार नरेंद्र मोदी को मौका देगी। और तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।